हम लोग देखेंगे उत्तल लेंस में यू, भी तथा एफ में संबंध स्थापित करें। यानी हम लोगों को उत्तल लेंस में यू, भी और एफ में संबंध स्थापित करना है। That means lens sutra ko siddh करना है। क्या करना है? लेंस सूत्र को सिद्ध करना है। तो सबसे पहले उत्तल लेंस में यू, भी, एफ है क्या, हम लोग ये जानेंगे कि यू, भी, एफ है क्या। देखिए यू आपका होता है वस्तु की दूरी, भी होता है प्रतिबिंब की दूरी और एफ होता है फोकस दूरी। एफ क्या होता है? फोकस दूरी। समझ में आ रहा है ना आप लोग को? देखिए बहुत लोग कंफ्यूज में होते हैं कि यू हो जाता है, कभी-कभी बोल देते हैं प्रतिबिंब की दूरी, भी बोल देते हैं कभी-कभी वस्तु की दूरी। लेकिन यहाँ पर कंफ्यूज होने की बात नहीं, एकदम शॉर्टकट तरीका देखिए, यू किसको बोलेंगे, भी किसको बोलेंगे। पहले आपका ए बी सी डी के अक्षर में यू आता है कि भी आता है? पहले यू तब न भी, है कि नहीं? अब सेम उसी तरह देख लीजिए, पहले हम वस्तु को रखेंगे, पहले प्रतिबिंब बन जाएगा। जब तक वस्तु नहीं रखेंगे तब तक प्रतिबिंब बनेगा नहीं ना बनेगा बाबू। तो उसी तरह से पहले वस्तु तब प्रतिबिंब। तो अब यहाँ से क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? वस्तु की दूरी हम लेंगे यू और प्रतिबिंब की दूरी लेंगे हम लोग भी। क्लियर है? तो देखिए यहाँ पर वस्तु को रख दिया गया है और वस्तु का प्रतिबिंब यहाँ बन रहा है। वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है बाबू? यहाँ पे बन रहा है। बन रहा है ना कि नहीं बन रहा है? तो इसमें देख लीजिए ध्यान से, आपको इसको सिद्ध करने से पहले समरूप पढ़ने आना चाहिए था, समरूप त्रिभुज, जो कि अभी तक आप लोगों की पढ़ाई नहीं हुई है। मैथ में बहुत आगे चल करके इसको पढ़ना है, इसलिए समरूप त्रिभुज के बारे में थोड़ा सा हम यहाँ जानकारी दे देते हैं आप लोग को, ठीक है। समरूप त्रिभुज जो होते हैं, समरूप त्रिभुज के भुजाएं बराबर अनुपात में होते हैं। समरूप त्रिभुज के भुजाएं बराबर अनुपात में होते हैं, ये याद रखिएगा। यदि त्रिभुज समरूप हो, दो त्रिभुज समरूप हो, तो उनके भुजाएं, संगत भुजा जो होते हैं, एक ही अनुपात में विभाजित होती हैं, यानी बराबर अनुपात में विभाजित हो, हो जाते हैं, है ना। संगत भुजा हम बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं? संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है। संगत भुजाओं का अनुपात क्या होता है? क्या आप जब त्रिभुज समरूप होंगे, समरूप कहने का मतलब क्या? समरूप, सम मतलब एक जैसा, रूप माने शकल सूरत माने जो देखने में एक जैसा लगे, सम माने बराबर होता है ना, और रूप माने एक सकल सूरत, तो जो देखने में बिल्कुल एक जैसा होता है उसको हम लोग समरूप बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अब एक पढ़ना था सर्वांगसम, जो नाइन्थ क्लास में आप पढ़ चुके हैं, तो सर्वांगसम के ही जैसा यहाँ पर, लेकिन उसमें फर्क होता, सर्वांगसम में होता था कि एक जैसा तो होना ही चाहिए, साथ साथ उसको पूरी तरह से एक दूसरे को ढक लेना भी चाहिए, ये होता था सर्वांगसम। लेकिन समरूप में ये जरूरी नहीं है कि एक वस्तु दूसरे वस्तु को पूर्णतः ढक ले, ये कोई जरूरी नहीं है। जरूरी ये है कि देखने में दोनों एक जैसा होना चाहिए, देखने में दोनों हूबहू एक जैसा होना चाहिए, तब जाके बोलेंगे वो समरूप है। तो त्रिभुज समरूप दिखाने के लिए आप लोग कसौटी जो होते हैं इसे पांच पढ़ना होगा, जो आगे हम मैथ में पढ़ाएंगे। यहाँ देखिए, अगर किसी दो त्रिभुज के दो कोण आपस में बराबर हो, किसी दो त्रिभुज के दो कोण आपस में, तो दोनों त्रिभुज सम-, समरूप कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? क्या कहलाते हैं? और जब वो दोनों समरूप हो जाएगा तो हम कह सकते हैं ना कि इनके संगत भुजा का अनुपात बराबर होगा। तो ये बात को ध्यान में रखिएगा, तब जाके ये समझ में आएगा, ठीक है। तो अब हम लोग चलते हैं यहाँ पे समरूप दिखाने के लिए, लेंस सूत्र सिद्ध करने चल रहे हैं। तो हल सबसे पहले सबका स्थिति हम लिख लेते हैं। ये है वस्तु की दूरी ओ बी, ओ बी क्या है? ओ बी वस्तु की क्या है? वस्तु की दूरी है। तो वस्तु की दूरी को हम लोग क्या से डिनोट करते हैं? यानी ओ बी बराबर क्या हो गया? क्या हो गया? उसके बाद यहां पर देख लीजिए कि ये जो है क्या है? ओ बी डैश प्रतिबिंब की दूरी है। क्या है? प्रतिबिंब की। इसको क्या से डिनोट करेंगे? कोई दिक्कत है? और ओ एफ टू क्या है? ओ एफ टू है फोकस दूरी। इसको हम लोग स्मॉल एफ द्वारा सूचित करते हैं। क्या द्वारा? बस इतने सारे बात को ध्यान में रखना है और आपको एकदम चुटकियों में ही सॉल्व हो जाएगा, बिल्कुल इजी है। देखिए यहाँ पर आपको ये एक त्रिभुज नजर आ रहा होगा, आ रहा नजर, और एक त्रिभुज ये नजर आ रहा होगा, आ रहा है कि नहीं आ रहा है? यहाँ दो त्रिभुज है, हम लोग दोनों त्रिभुज के लेंगे, लिखेंगे त्रिभुज A B O, A B O और त्रिभुज कौन लेंगे? ध्यान से देखिए तो A dash B dash O, A dash B dash O. अब थोड़ा गौर कीजिएगा यहाँ पे बाबू आप। <clears throat> ये दोनों त्रिभुज के समरूप दिखाने के लिए सबसे पहले इसको हम लोग को दो गो कोण बराबर दिखा देना होगा, यही ना। समरूप दिखाने के लिए बोले ना, कम से कम दो कोण बराबर दिखा देंगे तो ये दोनों त्रिभुज समरूप हो जाएगा। क्या हो जाएगा? समझ में आया ना? तो पहले समरूप दिखाते हैं इसको। तो ध्यान दीजिए कि ये जो वस्तु खड़ा होता है प्रधान अक्ष के साथ, वो लंबवत खड़ा होता है, ऊर्ध्वाधर खड़ा होता है। तो जब ये लंबवत खड़ा होगा तो यहाँ 90 डिग्री कोण बनेगा ना, तो उसका प्रतिबिंब भी लंबवत ना बनेगा बाबू, नीचे की ओर उल्टा बन रहा है तो क्या बनेगा? लंबवत बनेगा। तो ये देखिए यहाँ भी 90 डिग्री कोण है, यहाँ भी 90 डिग्री कोण है, तो ये दोनों कोण आपस में बराबर हुए कि नहीं हुए? तो ये त्रिभुज में कौन सा कोण बन रहा है? तो ये वाला त्रिभुज में बन रहा है कोण ए बी ओ, और ये त्रिभुज के लिए कौन है? कोण A dash B dash O है ना बाबू? क्यों दोनों बराबर है? क्योंकि प्रत्येक कोण कितना डिग्री का है? 90 डिग्री का है। बोलिए कोई दिक्कत है? दोनों में दोनों कितना डिग्री कोण है? तो ये दोनों क्या हो गए? आपस में बराबर हो गए। उसके बाद देख लीजिए, <clears throat> आप लोग मैथ में पढ़े होंगे कि जब दो किरणें या दो रेखाएं एक दूसरे को काटते हैं तो सम्मुख कोण आपस में बराबर हो जाते हैं। सम्मुख कोण आपस में क्या होते हैं? तो ये दोनों सम्मुख कोण बन रहा है ना बाबू, तो ये दोनों कोण भी आपस में क्या हो जाएगा? बराबर होगा ना। तो ये वाला में हम लिख लेंगे कोण ए ओ बी, ए ओ यानी ये वाला कोण होना गया बाबू। तो अब इधर क्या लिखेंगे हम लोग? कोण A dash O B dash, A dash O B dash क्यों बराबर है? क्योंकि ये सम्मुख कोण है और सम्मुख कोण आपस में क्या होते हैं? कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं। अभी हम क्या बोले थे कि यदि दो त्रिभुज में दो कोण आपस में हम बराबर दिखा देते हैं तो ये दोनों त्रिभुज समरूप हो जाते हैं। दोनों त्रिभुज क्या होते हैं? तो अभिगृहित कौन सा लग गया? आप अभिगृहित या कसौटी लिख सकते हैं ना। ये भी एंगल है और ये भी एंगल, एंगल से क्या हो गया? त्रिभुज A O B, sorry sorry A B O समरूप है त्रिभुज किसका? अच्छा एक जैसा कौन है?
एक बी के यहाँ पर ना बी है, और एक यहाँ पर कौन है? ए डैश, और बी के यहाँ पर, और ओ तो अपने यहाँ पर है ही। तो ये दोनों आपस में क्या क्या हो गए? समरूप हो गए। अभी बताए थे हम कि दो त्रिभुज अगर समरूप होते हैं तो उनके संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है। उनके संगत भुजाओं का अनुपात क्या होता है? बराबर होता है। तो संगत भुजा में देखिए, ये वाला भुजा का हमको हमको कोई काम नहीं है, ये दोनों भुजा का कोई काम, तो ये दोनों भुजा का हम छोड़ देंगे ऐसे ही कि जाओ तुम ऐसे ही पड़े रहो, ठीक है। लेकिन ध्यान दीजिए, हमको ये वाला काम देगा, ये वाला भुजा को क्या नाम है? ए बी। तो ए बी के अनुपात इसके अनुपात होना होना चाहिए ए डैश, अब बराबर होगा किसका? तो अब चाहिए कौन वाला? ओ बी, है ना बाबू? जब यहाँ ओ बी लेंगे तो यहाँ क्या लेना होगा? ओ बी। ये समीकरण हम फर्स्ट मान लिए, क्या मान लिए? समीकरण क्या हो गया? कोई दिक्कत? आगे बढ़ते हैं अब हम <clears throat> इस ओर लिखते हैं ना, कुछ लोग को दिखाई नहीं दे रहा होगा। अब जिस तरह से यहाँ दो त्रिभुज, अब देखिए कि अगर यहाँ हम लाइन ऐसे खींच देते हैं लंबवत, तो कोई दिक्कत है? इसको हम एम नाम दे देते हैं। क्या देते हैं? क्या नाम दिए? एम नाम दे दिए। अब देखिए कि ये दोनों बराबर होगा कि नहीं होगा, क्योंकि हम जानते हैं कि ये समांतर रेखा है और समांतर रेखाओं के बीच की दूरी हर एक जगह क्या होती है, तो ये दोनों बराबर हुआ ना। उससे पहले यहाँ भी दो को त्रिभुज नजर आ रहा होगा आपको, एक त्रिभुज ये वाला, एक त्रिभुज ये वाला नजर आ रहा है। तो अब ये दोनों त्रिभुज को हम लोग समरूप दिखाने की कोशिश करेंगे। ये दोनों त्रिभुज के समरूप दिखाने की, तो त्रिभुज किसमें? त्रिभुज एम ओ एफ टू ना जी, एम ओ एफ टू और त्रिभुज A dash B dash F two में। ध्यान दीजिए तो क्या क्या इसमें बराबर दिखाई दे रहा है आप लोगों को। समरूप दिखाने के लिए कम से कम हम लोग को दो कोण बराबर दिखाना होगा। तो देखिए ये भी तो जब लंबवत लाइन खींचे हैं तो ये भी तो 90 डिग्री कोण बन रहा है ना, और यहाँ ऑलरेडी 90 डिग्री है ही, तो दोनों कोण आपस में क्या हो गए? तो ये वाला में क्या हो गया? M O F two, M O बराबर है A dash B dash F two, A dash B dash. कोई दिक्कत है बाबू? क्योंकि प्रत्येक कोण कितना डिग्री का है? कितना डिग्री का है? कोई दिक्कत है? आगे बढ़िए।
अब यहाँ पर देखिए कि ये भी इस लाइन को काट रहा है, तो ये दोनों कोण सम्मुख कोण होंगे ना, और सम्मुख कोण आपस में, तो यहाँ लिख दे कोण M F two O, M F two बराबर होगा B dash O, O sorry B dash F two A dash. क्यों? क्योंकि क्या है, सम्मुख कोण है बाबू, और सम्मुख कोण आपस में, तो देखिए ये दोनों भी त्रिभुज समरूप हो गए कि नहीं हो गए? ये दोनों त्रिभुज समरूप हो गए हैं। तो यहाँ लिखेंगे इसीलिए अभिगृहित एंगल एंगल से त्रिभुज एम ओ एफ टू समरूप है त्रिभुज एम की जैसा कोण है, तो ए डैश है और बी डैश, और कोई क्या हो गया। अब देखिए इसमें क्या लेंगे, ये वाला का कोई काम तो हम लोग ये सब ना लेंगे जी, पहले लेते हैं एम ओ बट क्या ए डैश बी डैश बराबर हो जाएगा यहाँ पे ओ एफ टू बटा में क्या होगा F B two, F B, कोई दिक्कत है? ओ सॉरी बी डैश ना होगा, बी डैश होगा ना। तो ये समीकरण क्या हो गया, एक बार ध्यान दीजिए कि ए बी और एम ओ दोनों आपस में बराबर है कि नहीं है? ए बी और एम ओ दोनों आपस में क्या है? क्योंकि ये समांतर रेखा और समांतर रेखा के बीच की दूरी हर एक जगह क्या होता है, यहाँ लिख दे ए बी बराबर है किसका, क्यों? क्योंकि हम लिख देंगे कि ए में पैरेलल लाइन है किसका, बी ओ का, सॉरी एम में ना बोलो जी, ए में ये जो लाइन है इसका समांतर नहीं वाला जी, और समांतर रेखा के बीच की दूरी क्या होता है आपस में, बोलिए कोई दिक्कत है? तब जब ए बी एम ओ के बराबर है तो एम ओ को हटा के ए बी लिखा जा सकता है, तो यहाँ लिख दे हम ए बी बटा ए डैश बी डैश बराबर ओ एफ टू बटा बी डैश एफ टू, लिखाएगा कि नहीं लिखाएगा? अब इस समीकरण को हम लोग थ्री नाम देते हैं, क्या देते हैं? गौर कीजिए, समीकरण वन और समीकरण थ्री दोनों बराबर हैं। देखिए ए बी बटा ए डैश बी डैश, यहाँ भी देखिए ए बी बटा ए डैश बी डैश है कि नहीं है? जब ये दोनों आपस में बराबर है तो इनका मान भी आपस में क्या हो जाएगा? और अगर ऐसा समझ में नहीं आ रहा तो यहाँ लिख देंगे ना ए बी बटा ए डैश बी डैश का मान समीकरण थ्री में रखने पर ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं? और जब ऐसे रख दीजिएगा तो ई वाला इसके बराबर हो जाएगा ना, यहाँ पर रख देंगे ना। चलिए इतना पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद आगे देखते हैं।
यहाँ पर देख लीजिए ए बी बटा ए डैश बी डैश और ए बी बटा ए डैश बी डैश दोनों आपस में बराबर है ना? तो जब ये दोनों बराबर है तो इसका मान भी आपस में क्या हो जाएगा? तो समीकरण वन और समीकरण थ्री लिख दें बराबर। समीकरण वन बराबर है समीकरण किसका? तब यहाँ पर लिख देंगे ना ओ बी बटा O A B dash, O B dash ना जी, बटा ओ एफ टू बटा बी डैश एफ टू, यही ना होगा। इसको क्लीन कर देते हैं। लेंस सूत्र क्या होता है पहले यही याद है ना आप लोग को जी? लेंस सूत्र होता है वन बटा भी माइनस वन बटा यू बराबर वन बटा, इसी को ना सिद्ध करना है। तो देखिए अब <clears throat> यहाँ पर ओ बी, ओ बी के ओ बी रहने देते हैं, ओ बी डैश बराबर ओ एफ टू जो आप देख रहे हैं ये वाला, ये मानिए पूरा लाइन है ओ बी डैश और बीच में कौन है? एफ टू है। अगर इसमें से हम क्या कर दें कि ये पूरा में से अगर ये वाला हटा दें तो हमको ये वाला बचेगा कि नहीं बचेगा? बचेगा ना। ये पूरा में से अगर ये वाला हटा दिया जाए तो यही ना बचेगा है? अच्छा एक मिनट, इसको देखते हैं। हमको ओ एफ टू को एफ टू भी लिख देंगे। अब B dash F two, B dash F two इसमें कहीं नाम आया है तो बी डैश एफ टू को हम परिवर्तन करना चाहेंगे ये तीनों में से कोई एक में, तो किसमें होने लायक है? देखिए क्या लिखा हुआ है, बी डैश एफ टू, ये वाला देख रहे हैं ना आप, ये वाला हमारा किसी काम का यानी नहीं है, ये वाला हमको किसी काम का, तो ये पूरा में से अगर ये घटा दें तो ये वाला बचेगा ना, आ? इतना बराबर हम क्या लिख सकते हैं, इसके बराबर हम ऐसे लिख सकते हैं कि O B minus O F two अगर घटा दिया जाए तो हमको क्या बचेगा, बी डैश एफ टू, ये ना बचेगा। ये पूरा में से अगर ये घटा दें तो यही वाला बचेगा कि नहीं बचेगा? ये पूरा में से अगर ये घट जाए तो यही ना बचेगा जी मेरे पास। तो जो बेकामयाब था उसको हम हटा करके ये वाला लिख सकते हैं ना, ये वाला लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं? आ? तो चलिए अब यहाँ पर इसको हटा के हम क्या लिख देंगे, O B dash minus O F. Clear है दिक्कत? अब चलिए जैसे जैसे आप पूछ रहा था वैसे वैसे रखते चलिए। ओ बी का मान क्या है, O dash O B dash का मान, ओ एफ टू क्या है और ओ बी डैश क्या है।
और माइनस ही क्या है? कोई दिक्कत? क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें, है तो क्या हो जाएगा? U V minus U F अब बराबर में वी एफ, यही ना होगा। ये वाला क्या इसमें गुना, फिर ये वाला क्या इसमें गुना, फिर ये वाला इसमें करेगा ना। अब लिखेंगे यू वी एफ से भाग देने पर, यू वी एफ से भाग देने, चलिए दीजिए, तो U V minus U F बराबर वी एफ, भाग किससे देना है? यू वी एफ से, किसे? तो बटा में यू वी एफ बटा में यू वी एफ, अब बटा में यू भी, ध्यान दीजिए यू भी से यू भी कैंसिल हुआ, उसके बाद, उसके बाद क्या है? यू से यू यहाँ भी कैंसिल, ठीक है, ये वाला, और भी से भी एफ से एफ, तो क्या बचा? वन बटा, इधर क्या है? वन बटा, ये माइनस उधर तो कुछ हो गया। अब चलिए चिन्ह पर पट्टी के अनुसार आप लोगों को बताया गया है कि वस्तु जो होता है इस साइड रखा गया है, तो प्रकाशीय केंद्र से बाईं ओर मापी गई सभी दूरियां क्या होगी? क्या हो जाएगी? तो ये वाला क्या चीज हो जाएगा? माइनस में होगा ना। आप यहाँ भी माइनस दे सकते हैं, तो इस सब, सब में माइनस भी कीजिए तो कोई फर्क पड़ने वाला, हम डायरेक्ट यहाँ भी दे तो कोई दिक्कत। तो वन बटा एफ बराबर वन बटा भी माइनस वन बटा क्या हो गया, यही क्या करना था हम लोग को, प्रूव्ड करना था। क्लियर।